जय हिंद दोस्तों, मैं डी के रोहिला फिर आपकी सेवा में हाजिर हूँ। आपका स्वागत है ExamKEY1 में। देखिए दोस्तों, आपको पता ही है हम एज इंक्रीज को लेकर लगातार प्रयासरत हैं। इसी में हमारे लिए एक और सफलता का पायदान कल हुआ। bjp के जो अध्यक्ष हैं महेंद्र नाथ पांडे जी, उनसे कल हमें मुलाकात का सौभाग्य प्राप्त हुआ, ठीक है, जिसमें प्रवीण भाई के नेतृत्व में हमने उन्हें ज्ञापन दिया। तो ये प्रवीण भाई और विनोद जी की टीम का प्रयास आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है आपको। ये ज्ञापन सौंपते हुए प्रवीण भाई हैं और विकास जी, ठीक है। अब देखिए पूरी चर्चा को क्या-क्या कहानी रही, क्या-क्या बातचीत हुई, सबको जान लेते हैं विस्तार से। दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे थंबनेल दिखाई दे रहे हैं, ये मेरे द्वारा अपलोड की गई कुछ वीडियो हैं और आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन सबको देखना चैनल पे जाके और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है, और वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। चलिए दोस्तों, अब शुरू करते हैं। देखिए, कल हमारी पांडे जी से मुलाकात हुई, ठीक है, उनसे बातचीत की गई। विनोद जी और प्रवीण भाई ने गहन चर्चा की इस विषय पर कि जनरल की आयु जो केवल 28 वर्ष है, बहुत सारी बातें हुई, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में जो उसका निष्कर्ष है वो बता देता हूँ। तो पांडे जी का कहना ये था कि देखिए, उत्तर प्रदेश में जो हमारी सरकार है वो फ़िलहाल जनरल के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित है। दूसरा, उन्हें इस चीज़ का पता था, हम पहले भी ज्ञापन वहाँ पहुँचा चुके थे ये एज इंक्रीज को लेके, तो वो बोल दिया उन्होंने कि हाँ ये मामला मेरे संज्ञान में है और आप बेफिक्र निश्चित रहो, ठीक है, अपने स्तर से आप अपने प्रयास को जारी रखो और हो सकता है, ये आश्वासन उन्होंने पक्का दिया कि हो सकता है आने वाले टाइम में आपको एज यही देखने को मिले, यानी कि 32 या 35, जो भी इस पर टीम विचार करेगी, ठीक है। उनका आश्वासन पूरी तरह से यही था कि भाई ऐसा हो जाएगा कि यानी कि एज हमेशा बढ़ जाएगी 100%, ठीक है। लेकिन दोस्तों फिर भी मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, हम अपनी टीम की तरफ से जो भी हमारा प्रयास है वो लगातार करते रहेंगे। बस आपको सिर्फ छोटे से दो काम उन्हें करते रहना, इतना तो कर ही सकते हो आप दोस्तों। पहला तो वीडियो को शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, जहाँ भी स्टडी मटेरियल है, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतने, देखिए ऐसा होता है कि अगर 100 लोग ओवर एज हैं तो 100 में से 100 के 100 ही इस कंडीशन में नहीं होते कि जो हमारे साथ चले और हमें सपोर्ट करें वहाँ तक आने के लिए, तो उनमें से कुछ रह जाते हैं और कुछ आ जाते हैं। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ चलेंगे तो मुद्दा कहने का मतलब यह है 100% चांस और बढ़ जाएंगे, ठीक है। हालांकि चांस, चांस अभी भी पूरे बन चुके हैं, ठीक है। और दूसरा दोस्तों, आप तैयार रहें, जैसे हमें अगली डेट मिलती है इनसे फिर मुलाकात की, चाहे वो यूपी के सीएम से मिलें या फिर फिर दोबारा इनसे ही मिले, ठीक है, जिस पर एक अच्छे तरीके से बैठ के चर्चा की जाए। यानी कि आप देखें, अभी तो हम लोग गए थे वहाँ, हालांकि काफ़ी भीड़ थी, उसके बावजूद भी ये तो बहुत जल्दी में शाम को पाँच बजे हमें समय मिला कि आपको रात आठ बजे तक पहुँचना है, तीन घंटे में इकट्ठा हुए बच्चे थे। लेकिन अब की बार आपको दो से तीन दिन का टाइम मिलेगा, इसलिए आप लोग तैयार रहें, चैनल पर बने रहें। जो भी टाइम मिलेगा हम वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे, ठीक है दोस्तों। वीडियो को शेयर करना ना भूलें और जय हिंद, फिर मिलेंगे।